महापुरुषों, बड़े प्यार से कहिए, धन निरंकार जी।
महापुरुषों, एक बार किसी धनवान व्यक्ति ने एक ब्रह्मज्ञानी महात्मा को भोजन के लिए अपने घर बुलाया। महात्मा ने जैसे ही घर में प्रवेश किया, उस धनाढ्य ने अपने वैभव का बखान करना शुरू कर दिया। यह मेरा महल है, सामने का बंगला भी मेरा ही है, यह साथ ही बने हुए सिनेमा हॉल का स्वामी भी मैं ही हूँ, उसके पास का स्विमिंग पूल भी मैंने ही बनवाया है। महल में प्रवेश करने से पहले जिस बगीचे से आप गुजर कर आए हैं, वह सारी ज़मीन भी मेरी अपनी है। इस प्रकार वह अपनी बड़ाई करता जा रहा था। उसका चेहरा अभिमान से दमक रहा था। खैर, चलते चलते वे बैठने वाले महल में पहुँचे। दीवार पर विश्व का एक नक्शा टंगा हुआ था। महात्मा ने सेठ जी के लड़के से पूछा, दीवार के साथ वह कौन सा चित्र टंगा है? लड़के ने तुरंत उत्तर दिया, यह चित्र नहीं, यह तो विश्व का नक्शा है। इसे उतार करके मेरे पास ले आओ। महात्मा ने लड़के से कहा। लड़का फौरन कुर्सी पर चढ़ा और नक्शा उतार कर महात्मा के आगे रख दिया। महात्मा ने लड़के से पूछा, इस नक्शे में हिंदुस्तान कहाँ है? लड़के ने थोड़ी सी जगह पर उंगली घुमाई और कहा, यह है हिंदुस्तान। इतने बड़े नक्शे में हिंदुस्तान इतना सा ही है? महात्मा ने लड़के की आँखों में आँखें डालते हुए पूछा। हाँ महाराज, अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए लड़के ने अपनी बात को जारी रखते हुए बताया, सारी दुनिया के सामने हिंदुस्तान है ही कितना बड़ा। ठीक है, महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि इसमें बम्बई कहाँ है? महात्मा ने राज भरी आवाज़ में पूछा। महाराज, यह जो जरा सा बिंदु दिखाई दे रहा है, यही बम्बई है, लड़के ने बड़ी सरलता से बताया। इसमें आपका महल और आसपास की ज़मीन कहाँ है? महात्मा ने फिर पूछा। लड़का महात्मा के मुँह की ओर देखने लगा और बोला, इसमें तो ये सब कुछ नहीं है। इतना बड़ा महल और साथ ही इतनी बड़ी बिल्डिंग इसमें क्यों नहीं है? महात्मा ने अपना सिर ऊपर उठाते हुए पूछा। महाराज, विश्व के नक्शे में हिंदुस्तान एक सेब के बराबर है और हिंदुस्तान में बम्बई एक बेर से ज़्यादा नहीं, उसमें हमारी बिल्डिंग किस गिनती में है? लड़के ने फिर सरलता से उत्तर दिया। महात्मा ने सेठ जी की ओर देखते हुए उनसे पूछा, यह आपका लड़का क्या कह रहा है? सेठ का सिर शर्म से झुक गया। उसने दिल ही दिल में स्वीकार कर लिया कि वह व्यर्थ ही अभिमान का शिकार था। उसने दिल की गहराइयों से महसूस किया कि इस दुनिया के नक्शे पर उसकी हस्ती एक परमाणु से भी करोड़ों गुना कम है। काश हम अपनी औकात को समझ पाएं, तभी व्यर्थ के अभिमान से बचा जा सकता है। महापुरुषों, बड़े प्यार से कहिए, धन निरंकार जी।